So yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Power Grid company की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है, diploma, ITI, B B tech, MBA सभी के लिए अपॉर्चुनिटी निकली हुई है। कोई एप्लीकेशन फीस नहीं है, कोई एग्जाम नहीं है, सीधा मेरिट के बेसिस पर सिलेक्शन होने वाला है, जो परसेंटेज आपने स्कोर किए हैं आपके डिग्री हासिल करने में। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। सबसे पहले ये वन ईयर का अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम है। तो अप्रेंटिसशिप करते क्यों है, ट्रेनिंग प्रोग्राम करते क्यों है, ताकि आपका फ्रेशर का टैग हट जाए और आप एक्सपीरियंस वाले कैटेगरी में आ जाओ, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पर रिसेंट टू इयर्स अगर आप पास आउट हुए हुए हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, अगर उसके पहले पास आउट हुए हो तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। ये सारी चीज़ इस पीडीएफ के अंदर मेंशन की गई है, इसलिए मैं पहले बता दे रहा हूँ। अगर आप फिट होते हो, इंटरेस्टेड हो तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए यार अब डिटेल में बात करते हैं। Rolling advertisement for the engagement of apprentices, और ये पावर ग्रिड के ऑफिशियल वेबसाइट पर है, ठीक है। अब दूसरी बात, यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसी निकाली गई है, इन टोटल 1100 प्लस वैकेंसी है। अब एक एक वैकेंसी तो मैं बता नहीं सकता, तो इन्होंने भी जनरलाइज किया हुआ है, हर स्टेट की अलग से यहाँ पर चीज़ें बताई गई है। जैसे आप देख सकते हो कॉर्पोरेट सेंटर गुरुग्राम हरियाणा में जो आपकी जॉब लोकेशन है, अगर आप क्लिक here करोगे तो डिटेल पीडीएफ निकल आएगा, ठीक है। नॉर्थर्न रीजन वन फरीदाबाद, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ बताई गई है। दिल्ली, हरियाणा, यूपी, राजस्थान, उत्तराखंड, ये वाले लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वैसे और भी बताया गया है, तो डिटेल में हम बाद में जाएंगे, पहले अप्लाई करने का प्रोसेस जान लेते हैं। सबसे पहले क्योंकि ये अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम है तो आपको नैट्स पोर्टल पर जा करके अपने आप को रजिस्टर करवा लेना है, ठीक है। तो एक बार आप वो रजिस्टर करवा लेते हो, अगर आप एच आर एग्जीक्यूटिव या सी एस आर या एग्जीक्यूटिव या एग्जीक्यूटिव लॉ I T I वाले हो तो इस वाले अप्रेंटिसशिप से आपको रजिस्टर करना है, और अगर आप डिग्री डिप्लोमा वाले हो तो इस वाले पोर्टल से आपको रजिस्टर करना है। एक बार वो हो गया तो फिर आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो और फिर रिस्पेक्टिव पोजीशंस के लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसे अगर ओडिशा में यहाँ पर देखा जाए तो ग्रेजुएट कंप्यूटर साइंस है, तो एक अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है ओडिशा में, तो यहाँ पर अप्लाई now का बटन है, क्लिक करते हुए आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो रिस्पेक्टिव पोस्ट आईडी याद रखना और सारी चीज़ें, क्योंकि वहां पर अप्लाई now में भरना पड़ेगा, ठीक है। कोई भी अगर आपको क्वेरी है तो आप इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो, यहाँ पर ईमेल आईडी भी दिया गया है। अच्छा, आगे बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स, कब अप्लाई कर सकते हैं। सात जुलाई से एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया था, आज तो नौ जुलाई है, आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट आपका थर्टी फर्स्ट जुलाई है, इस चीज़ का ध्यान रखना। बाकी अगर इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर आप फाइनल एग्जामिनेशन का रिजल्ट का वेट कर रहे हो तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे, ओके। और यहाँ पर कंपलसरी है कि 18 प्लस आपका होना चाहिए, ठीक है। अगर आपने 18 कंप्लीट नहीं किया है ईयर्स तो फिर आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। और अगर कहीं आपने पहले ही अप्रेंटिसशिप कर लिया है तब आप उस केस में कोई भी अप्रेंटिसशिप नहीं कर पाओगे, ये तो छोड़ो, अगर आगे भी कोई आ जाएगी तब भी आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। और जॉब एक्सपीरियंस अगर एक साल से ज़्यादा का है तो अगेन कोई भी अप्रेंटिसशिप आप नहीं कर पाओगे। एक बहुत ही जनरल क्राइटेरिया है जो हर एक अप्रेंटिसशिप में होता है, तो वापस से मैंने आपको बता दिया।
एंड यस, अब बात करते हैं, एक पीडीएफ ओपन कर लेता हूँ, नॉर्थर्न रीजन फरीदाबाद का पीडीएफ ओपन कर लेता हूँ। तो डिटेल में सारा कुछ बताया गया है कि कब स्टार्ट हो रहा है, कब खत्म हो रहा है और दिल्ली रीजन में कितनी वैकेंसी है, है ना। तो स्टेट ऑफ दिल्ली में आप देख सकते हो बारह वैकेंसी है, आईटीआई वालों के लिए है, डिप्लोमा के लिए है, ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल, ग्रेजुएट सिविल वालों के लिए है। कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन भी दिया है, तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो, ठीक है। अच्छा, फिर वैसे ही हरियाणा के लिए नेक्स्ट है, यूपी के लिए नेक्स्ट है, राजस्थान के लिए है, उत्तराखंड के लिए है। और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है, ट्रेनिंग लोकेशन आपको यहाँ पर बताया गया है कौन कौन से लोकेशन में आपका काम रहने वाला है। और स्टाइपेंड के बारे में बात करें तो डिप्लोमा वालों के लिए बारह हज़ार है हर एक पोस्ट के लिए, और जो इंजीनियर्स है B B tech full time तो उनके लिए पंद्रह हज़ार महीना स्टाइपेंड है, ठीक है। आईटीआई वालों के लिए ग्यारह हज़ार है, एचआर एग्जीक्यूटिव के लिए भी पंद्रह हज़ार है, ठीक है जी। चलिए अब यहाँ पर आगे बात करते हैं कि सर जी पास आउट ईयर कोई भी चलेगा, तो उन्होंने क्लियरली मेंशन किया गया है candidates who possess educational qualification as mention and passed within two years from the closing date of application. तो रिसेंट टू इयर्स में अगर आप पास आउट हो तब आप अप्लाई कर पाओगे, ये एक हाईलाइट करके यहाँ पर बताया गया है। बाकी ऐसे कुछ आ, कुछ खास चीज़ नहीं है, बाकी तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। कुछ भी क्वेरी कंफ्यूजन हो तो यहाँ पर ईमेल आईडी दिया गया है जहाँ पर आप चीज़ें पूछ सकते हो। बस इतना ही था आज के लिए। वैसे एक एक पीडीएफ आप ओपन करके सारी कुछ चीज़ें देख सकते हो। जम्मू का अगर आपको देखना है तो यहाँ पर बताया गया है कि जम्मू में भले ही कहा गया है बट उसके अंदर कौन-कौन स्टेट आते हैं सारा कुछ यहाँ पर बताया गया है। उसके साथ साथ यहाँ पर क्या आपकी सैलरी रहेगी, क्या आपका क्राइटेरिया रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस तो मैंने पहले ही कह दिया है, short listing as per the percentage of marks you have scored in the respective degree, ठीक है। बस यही सारी चीज़ है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर से भरना, मैं लिंक दे दूंगा, ये वेबसाइट की लिंक दे दूंगा जिससे आप सारे वेबसाइट्स पर जा सकते हो। यहाँ पर क्लिक करोगे तो पीडीएफ ओपन हो जाएगी और यहाँ पर क्लिक करोगे तो नैट्स पोर्टल ओपन हो जाएगा, यहाँ पर क्लिक करोगे तो रिस्पेक्टिव पोस्ट आईडी और आपके एरिया में कितनी लोग, कितनी वैकेंसी है उसके बारे में पता चल जाएगा, ठीक है। चलो तो इसी के साथ आज की वीडियो एंड करता हूँ। अगर वीडियो पसंद आती है ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना आपके दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी मदद हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, up till then take care, bye bye for now, see ya.